अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं ऐमन और आप देख रहे हैं AYMEN NOOR'S KITCHEN। आज मैं आपके लिए बहुत ही डिफरेंट रेसिपी लेके आई हूँ। आपने बहुत दफ़ा चिकन बिरयानी खाई होगी, बीफ बिरयानी खाई होगी, मटन बिरयानी खाई होगी, लेकिन आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट बिरयानी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि है पकोड़े वाली बिरयानी। ये बिरयानी बनाना बहुत आसान है और जो मज़े की बात है वो ये कि इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, डिफरेंट होता है। और इस बिरयानी की एक ख़ास बात ये भी है कि ये लो बजट में तैयार हो जाती है। हमें चिकन, मटन, बीफ पे इतना ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं। बिरयानी के लिए हम सबसे पहले चावल बॉईल करेंगे, जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले लिया। उसमें हम शामिल करेंगे पानी और साथ ही एक चम्मच हम इसमें नमक शामिल कर देंगे और दो से तीन चम्मच हम इसमें कुकिंग ऑयल की शामिल करेंगे। कुकिंग ऑयल शामिल करने से हमारे चावल आपस में जुड़ेंगे नहीं। और जब हमारा पानी बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगा तब हम इसमें ये चावल शामिल कर देंगे। चावल मैंने दो गिलास शामिल किए और इन्हें मैंने ऑलरेडी धो के भिगो के रखा हुआ था। और इन चावलों में अब हम चम्मच हिला देंगे और इन्हें उबलने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारे चावल बॉईल हो रहे हैं इतनी देर हम पकोड़े का मिक्सचर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिए हैं दो मीडियम साइज़ के क्यूब्स में कटे हुए आलू, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। और ये देखिए मैंने इनको जो है वो छोटा छोटा बारीक बारीक और क्यूब्स में कटिंग किया है। और फिर हम इसमें शामिल कर देंगे एक मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ प्याज। इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हम इसमें पीसी हुई लाल मिर्ची शामिल करेंगे और तकरीबन दो से तीन चुटकियाँ इसमें हल्दी की जाएंगी। एक चम्मच भर के हम इसमें सूखी मेथी का शामिल करेंगे और आधा चम्मच हम इसमें हरी मिर्चों का पेस्ट शामिल कर देंगे। इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे थोड़ा सा बारीक कटिंग किया हुआ हरा धनिया और लास्ट में इसमें एक कप बेसन का जाएगा और तकरीबन एक कप हम इसमें पानी शामिल करेंगे। ये सब चीज़ें शामिल करने के बाद हम इस मिक्सचर की अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेंगे। इसी दौरान अगर आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हो तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दें। अगर आपको अपना बैटर पतला लग रहा है तो आप इसमें और बेसन ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये ख्याल रहे कि हमने अपने बैटर को ना ही ज़्यादा गाढ़ा कर देना है और ना ही ज़्यादा पतला करना है। बस हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होनी चाहिए। हमारे पकोड़े का मिक्सचर तैयार हो चुका है और दूसरी तरफ हमारे चावल भी काफ़ी हद तक बॉयल हो चुके हैं। और वैसे भी तकरीबन हमने इन्हें 85 टू 90% कुक करना था। इनको आपने हल्का हल्का सा कच्चा छोड़ना है और फिर हम इन्हें निचोड़ लेंगे। चावलों को निचोड़ने के बाद हम उसी कढ़ाई में शामिल कर देंगे कुकिंग ऑयल और जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एक एक चम्मच भर के ये मिक्सचर का शामिल कर देंगे। और जब आप बिरयानी के लिए पकोड़े बनाने लगें तो उस टाइम आपने इस टिप का ख़ास ख्याल रखना है कि आपके मिक्सचर में बेसन की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए। इस तरह से हमारे पकोड़े थोड़े फूले फूले हुए तैयार होते हैं और, और वो बिरयानी में टूटते भी नहीं हैं। इन पकौड़ों को हम पहले मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे और साथ ही साथ आपने इस तरह से चॉपस्टिक या किसी भी चम्मच की मदद से इन्हें हिलाते जाना है।
और जब इनका गोल्डन सा कलर आ जाएगा then हम इन्हें निकाल लेंगे और ऑयल को आपने अच्छे तरीके से निचोड़ लेना है। एक्स्ट्रा ऑयल हम इस कढ़ाई से निकाल देंगे और थोड़ा सा ऑयल इसमें हम रहने देंगे और फिर हम इसमें शामिल कर देंगे एक कप भर के प्याज। प्याज को मैंने थोड़ा मोटा कटिंग किया, आपने बारीक कटिंग करनी है। हमारे चावल भी बॉयल हो चुके हैं और हमारे पकौड़े भी बन चुके हैं। और अब बारी है मसाला तैयार करने की, जिसके लिए आपने मीडियम फ्लेम पे प्याज को अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। और जब प्याज का गोल्डन कलर हो जाएगा तब हम इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर देंगे और फिर हम इसमें शामिल कर देंगे एक कप क्यूब्स में कटे हुए टमाटर और एक चम्मच हम इसमें हरी मिर्चों का पेस्ट शामिल करेंगे। एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा और इस स्टेज पे हम इसमें शामिल करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, जैसे कि लौंग, काली मिर्चें, कड़ी पत्ता वगैरह हो गया। इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे आधा चम्मच ज़ीरा। दो गिलास मैंने चावल बॉईल किए थे, इसलिए मैं इसमें दो चम्मच नमक के शामिल करूंगी। एक चम्मच हम इसमें पिसी हुई लाल मिर्ची शामिल करेंगे और एक चम्मच इस स्टेज पे हम इसमें बिरयानी मसाले का शामिल करेंगे। इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे आधा कप दही और इस मसाले की फिर आपने अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेनी है, भुनाई कर लेनी है। इस मसाले में मैंने प्याज और टमाटर का इसलिए ज़्यादा इस्तेमाल किया ताकि हमारी ज़्यादा सी ग्रेवी बन जाए और हमारी बिरयानी अच्छे तरीके से टेस्टफुल बने। और आपने मसाले की अच्छे तरीके से भुनाई करनी है, तभी बिरयानी का भी टेस्ट अच्छा आएगा। और ये देखिए तकरीबन पाँच से सात मिनट की भुनाई के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे पकौड़े। और फिर आपने पकौड़ों के साथ तकरीबन दो से तीन मिनट इसकी मज़ीद भुनाई करनी है। और आपने थोड़ा केयरफुली चम्मच हिलाना है ताकि हमारे पकौड़े टूटे ना। इसकी थोड़ी सी भुनाई के बाद हम इसमें से आधा मिक्सचर निकाल देंगे। आधे मिक्सचर को अपने बाउल में अलग से निकाल लेना है। ये हम दूसरी तह लगाते हुए ये इस्तेमाल करेंगे। और ये देखें जो कढ़ाई में आधा मिक्सचर रह गया इसके ऊपर हम इस तरह से बॉयल चावल शामिल कर देंगे। चावलों की तह लगाने के बाद दोबारा से हम इस मसाले की तह लगा देंगे, जो कि हमने पहले ही एक बाउल में निकाल लिया था। और अगर आपको बिरयानी एक्स्ट्रा स्पाइसी पसंद है तो आप इस स्टेज पे इसमें एक से डेढ़ चम्मच बिरयानी मसाले का शामिल कर सकते हैं। नॉर्मल टेस्ट के लिए जो हमने मसाले में स्पाइसेस शामिल किए थे वही काफ़ी हैं, लेकिन अगर आपको एक्स्ट्रा स्पाइसी पसंद है तो आप इस स्टेज पे एक चम्मच इसमें बिरयानी मसाला शामिल कर सकते हैं। और फिर हम थोड़े से कटे हुए लीमू इसमें शामिल कर देंगे और थोड़ा सा आपने बारीक कटिंग किया हुआ हरा धनिया स्प्रिंकल कर देना है। और फिर हम इसे कवर कर देंगे और नीचे से फ्लेम को लो कर देंगे। और तकरीबन पाँच से दस मिनट के दम के बाद ये देखिए हमारी बिरयानी रेडी है। मैं आपको हॉनेस्ट रिव्यू दे रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टफुल बिरयानी तैयार होती है। और ये देखिए हमारे चावल भी कितने अलग अलग हैं और हमारे पकौड़े भी नहीं टूटे। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना, आपको एक यूनिक सा टेस्ट मिलेगा। कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए बना है, कमेंट करना मत भूलना। So if you really like this video, don't forget to like, share, comment and subscribe, and also thanks for watching.